दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019 अब की बार किसकी सरकार, जानिए क्या इशारा कर रहा है सट्टा बाजार। जी हां दोस्तों, आमतौर पर क्रिकेट पर सट्टा लगाने वाले सटोरिये इन दिनों लोकसभा चुनाव पर भी जमकर के सट्टा लगा रहे हैं। एक अनुमान के मुताबिक पांचवें चरण का चुनाव खत्म होने तक पचासी हजार करोड़ रुपए का सट्टा लग चुका है। बीजेपी सटोरियों की फेवरेट है, हालांकि अकेले दम पर वह सरकार बना पाएगी ऐसा सटोरियों को भी नहीं लगता। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण का मतदान खत्म हो चुका है, लेकिन सरकार किसकी बनेगी इस पर सस्पेंस अभी बरकरार है। अच्छे अच्छे राजनीतिक विशेषज्ञ भी जनता की नम पड़ जाते हैं। ऐसे में सटोरियों की चांदी है। अब की बार किसकी सरकार पर बड़े पैमाने पर सट्टा लग रहा है। सट्टा बाजार सूत्रों की माने तो देश भर में अब तक करीबन पचासी हजार करोड़ का सट्टा लग चुका है। गौरतलब है कि सरकार बनने के लिए 543 सदस्यों वाली लोकसभा में 272 सीटों की जरूरत होनी है, लेकिन कोई एक ऐसी अकेले दम पर इतने सीट ला पाएगी ऐसा नहीं लग रहा है। सटोरिये भी बीजेपी को सबसे बड़ी पार्टी तो मान रहे हैं, लेकिन बिना पूर्ण बहुमत के आने की संभावना जता रहे हैं। सटोरियों की माने तो बीजेपी की 248 में 250 सीटें मिल सकती है, लेकिन भाव कम से कम 235 सीटों में खुला है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव की दो सौ पैंसठ सीटों पर बीजेपी का भाव 32 पैसे है, तो 240 पर बावन पैसे, 245 पर बेरासी और 250 पर एक रुपया यह पांच पैसा है, जबकि कांग्रेस का भाव 60 सीटों पर खुला है। 60 सीटों का अट्ठाईस पैसे, तो 70 सीटों का 80 पैसा, 75 सीटों का एक रुपया और 80 सीटों के लिए एक रुपया तीस पैसा भाव है। सट्टा बाजार को करीब से जानने वाले पत्रकार विवेक अग्रवाल का कहना है कि चुनाव में पार्टियों की हार जीत के आकलन का सटोरियों का अच्छा तरीका है, जिसमें जनता से लेकर के राजनीतिक विशेषज्ञ और शेयर बाजार का भी एक बड़ा आधार है। सबसे ज्यादा सीटों के लिए बीजेपी का भाव सबसे और सबसे कम बत्तीस पैसा है। वहीं अकेले दम पर सरकार बनाने पर तीन रुपए पचास पैसे है, जबकि सहयोगी पार्टियों के साथ सरकार बनेगी यानी एनडीए का भाव सिर्फ बारह पैसा है। वहीं दो सीटों के लिए कांग्रेस का भाव सौ रुपया है। यूपीए यानी कि कांग्रेस गठबंधन सरकार बनाने पर पचास रुपया। सटोरियों की नजर में महागठबंधन तीसरे नंबर पर है। सरकार बनाने के लिए महागठबंधन का भाव अस्सी रुपए खुला है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में अभी मतदान दो चरण अभी बाकी हैं और हर चरण पर पार्टियों का भाव ऊपर नीचे हो रहा है, इसीलिए अगले दो चुनाव में भाव उलटफेर होने की अनुमान है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सैम पित्रोदा ने चौरासी दंगों पर अपने दिए बयान पर माफी मांगी, कहा मेरे बयान को गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के बयान के बाद सैम पित्रोदा ने अपने बयान पर सफाई देते हुए कहा है कि चौरासी दंगों पर मेरे द्वारा किए गए बयान को पूरी तरीके से घुमा दिया गया है, संदर्भ से बाहर कर दिया गया है, क्योंकि मेरी हिंदी अच्छी नहीं है। मेरा मतलब था कि जो हुआ वो बुरा हुआ, मेरा बुरा को मेरे मन में अनुवाद नहीं कर सका। जी हाँ दोस्तों, सैम पित्रोदा ने कहा है कि मेरा मतलब था कि आगे बढ़े, हमारे पास इस पर चर्चा करने के अलावा भाजपा सरकार ने क्या कहा था और क्या किया और जैसा मुद्दे हैं, मुझे खेद है कि मेरी टिप्पणी को गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया, मैं माफी मांगता हूं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि शुक्रवार को ही कांग्रेस पार्टी ने उन्नीस सौ चौरासी में सिख विरोधी दंगों पर सैम पित्रोदा की टिप्पणी पर बयान जारी करते हुए कहा था कि हम उन्नीस सौ चौरासी के दंगे पीड़ितों के लिए नए नियम को मांग पर समर्थन करते हैं। सैम पित्रोदा सहित इसके विपरीत किसी भी व्यक्ति द्वारा की गई कोई भी राय टिप्पणी कांग्रेस पार्टी की राय नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तानी सीमा में भारत में घुसा विमान, भारतीय लड़ाकू विमानों ने घेरकर जयपुर में उतारा। जी हाँ दोस्तों, वायुसेना ने भारतीय हवाई क्षेत्र में पाकिस्तान से जॉर्जिया के एक ए एन बारह विमान में प्रवेश करने पर उसे पकड़ लिया और उसे जयपुर हवाई अड्डे पर उतारने के लिए बाध्य कर दिया। आधिकारिक सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार यह बताया गया है कि विमान अपना रास्ता भटक गया था। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना ने वायु रक्षा विमान ने उसे जयपुर हवाई अड्डे पर उतारने के लिए मजबूत किया। सूत्रों ने बताया है कि जॉर्जिया का ए एन बारह विमान कराची से दिल्ली के लिए रवाना होने के बाद अपने निर्धारित मार्ग में भटक गया था और उत्तर गुजरात के एक ऐसे स्थान से भारतीय हवाई क्षेत्र में प्रवेश किया जो पूर्ण निर्धारित नहीं था। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों टाइम्स में प्रधानमंत्री मोदी को मिली शाबाशी, आर्थिक सुरक्षा के लिए नरेंद्र मोदी को बताया इंडिया का बेस्ट होप। जी हां दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ख्यात प्राप्त पत्रिका टाइम्स ने भारत में कट्टरता भरे माहौल पैदा करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी को सख्त आलोचना की है। वो अपनी इस आर्थिक नीतियों को जमकर के तारीफ की है। पत्रिका ने लिखा है कि मौजूदा स्थिति में नरेंद्र मोदी भारत के लिए सर्वोत्तम उम्मीदवार है। जी हां दोस्तों, टाइम्स पत्रिका के पॉलिटिकल एडवाइजर इयान ब्रेमर ने अपने लेख में उल्लेख किया है कि उज्ज्वला योजना, स्वच्छ अभियान, जीएसटी, जनधन योजना लागू करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी की पीठ थपथपाई है। इस आलेख में उन्होंने कहा है कि भारत में बदलाव लाने के लिए जिन कारणों की जरूरत है, प्रधानमंत्री मोदी ही वो शख्सियत है जो ऐसा कर सकते हैं।
जीएसटी का जिक्र करते हुए यान ब्रेमर ने कहा है कि मोदी सत्ता में आते ही समझ गए थे कि सरकार के पास खर्च करने के लिए ज्यादा राजस्व होना चाहिए। इसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने 2017 में जीएसटी लागू किया और भारत के जटिल टैक्स तंत्र को सरल और सुगम बनाया। इससे टैक्स का दायरा बढ़ा और धोखाधड़ी से सरकार तंत्र को होने वाले नुकसान में कमी आई। जी हां दोस्तों, लेख में कहा है कि सरकार ने देश की कमी खत्म न होने वाली बुनियादी जरूरतों में भूतपूर्व निवेश किया है। सड़कें, हाईवे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और ट्रांसपोर्ट से देश की दीर्घकालीन आर्थिक संभावनाओं को इजाफा हुआ है। भारत के दूर दराज इलाकों में बिजली पहुंची, जिससे सामान्य जीवन स्तर में सुधार हुआ और आर्थिक संभावनाएं भी बढ़ी। जी हां दोस्तों, टाइम्स के आधार कार्ड की सफलता का भी जिक्र करते हुए कहा है कि इस प्रणाली की वजह से सरकार के पास अब एक अरब से ज्यादा लोगों का डेटाबेस तैयार है। लेख में कहा है कि 30 करोड़ ऐसे लोगों का सरकार के जनधन योजना के तहत बैंक खाते में खुलवाए गए, जिसका आर्थिक समावेशन से दूर दूर तक कोई खाता नहीं खुला था। इससे गरीब लोगों को सरकारी सब्सिडी मिलने से आसानी हुई। सरकार की योजना के पास सीधे पहुंचने लगी। सरकार की इस तरह के की ये पहल लोगों की आर्थिक व्यवस्था के चक्र में शामिल हुए हैं। सरकार का कहना है कि उसके इस कदम से सरकार की कल्याणकारी योजनाओं में करोड़ों की धोखाधड़ी बंद हुई है और अब सरकार कम खर्च पर गरीब जनता की अच्छी सुविधाएं मुहैया कराने में सक्षम है। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार की आयुष्मान भारत योजना और उज्ज्वला योजना का भी जिक्र है। इयान ब्रेमर ने लिखा है कि स्वच्छ क्षेत्र में हुए इस सुधार से 50 करोड़ लोगों को कैंसर और दिल की बीमारी का इलाज कराने में सुविधा मिली है। उज्ज्वला योजना के बदौलत भारत के ग्रामीण इलाकों में महिलाओं को पहली बार रसोई गैस मिला। स्वच्छ भारत योजना का जिक्र करते हुए कहा है कि सरकार ने करोड़ों टॉयलेट बनवाए। आगे कहा है कि हालांकि प्रधानमंत्री मोदी ये सारे प्रोजेक्ट अब तक पूरे नहीं हुए, लेकिन ये सारी योजनाएं भारत की बड़ी आजादी की सुरक्षा, स्वच्छता और ज्यादा संपन्न जिंदगी जीने में मदद जरूर करेगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चौकीदार चोर है पर सुप्रीम कोर्ट ने मांगा राहुल की माफी रद्द कर उस पर ले एक्शन। जी हाँ दोस्तों, रफाल विमान सौदे में कथित घोटाले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में डाली गई पुनर्याचिका सुनवाई आज हुई। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान सबसे पहले वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण ने अपनी बात रखी। उन्होंने आरोप लगाया है कि सरकार की ओर से गलत दस्तावेज पेश किए गए हैं, जिस पर कार्रवाई होनी चाहिए। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान तीखी बहस हुई। प्रशांत भूषण की तरफ से लगाए गए आरोप का जवाब सीए वेणुगोपाला राव ने दिया। एक लंबी बहस के बाद सुप्रीम कोर्ट ने रफाल पर दायर पुनर्याचिका और राहुल गांधी के अवमानना मामले में अपना फैसला सुरक्षित कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि प्रशांत भूषण निर्वाचन आयोग मुद्दे पर सरकार की दलीलों पर जवाब दो हफ्ते में देना होगा। आपको बता दें कि प्रशांत भूषण इस दौरान तर्क दिया कि रफाल सौदे से पहले सुरक्षा समिति की बैठक 2017 में हुई थी।
ऐसे में सौदे को लेकर के कोई बैठक अभी तक नहीं की गई, लेकिन अदालत में इस बैठक को लेकर के गलत दावा पेश किया गया है। आपको बता दें कि सुनवाई के दौरान प्रशांत भूषण के मैगजीन और अखबार के कुछ दस्तावेज भी पेश किए, जिसके आधार पर पुनर्याचिका दायर की गई। आरोप लगाया गया कि इस सौदे को फाइनल करने की तब प्रक्रिया के कई प्रस्ताव भी सरकार ने अपनी सुविधा के मुताबिक हटा दिया। उन्होंने भी आरोप लगाया कि एक तरफ जब डील की प्रक्रिया चल रही तो पीएमओ की तरफ से अलग से डील जारी की गई थी। जी हां दोस्तों, पुनर्याचिका के साथ ही सुप्रीम कोर्ट में आज राहुल गांधी मामले पर सुनवाई हुई, जिसमें मीनाक्षी लेखी के वकील मुकुल रोहतगी ने अदालत में अपील की। राहुल गांधी ने माफी को करार किया और उस पर कार्रवाई की जाए। इस पर राहुल गांधी की तरफ से पेश हुए अभिषेक मनु सिंधिया ने कहा है कि हमने पहले ही इस पर खेद जता दिया है। राहुल गांधी ने चौकीदार चोर है के नारे के साथ सुप्रीम कोर्ट के नाम का इस्तेमाल किया था, जिस पर कि मीनाक्षी लेखी ने याचिका दायर की थी। राहुल गांधी इस पर खेद प्रकट कर चुके हैं, लेकिन खेद भी ब्रैकेट में होने के बाद सुप्रीम कोर्ट इस पर आपत्ति जताई थी।